पूरी नमस्कार स्पुरी नमस्कार से बच्चों की हाई डिंग्रीज होती है इतने बच्चे जाते हैं हाई डिंग्रीज करना झाप्नी सभी लिपा होना चाहने है शाह ले किसना बडे बच्चा जो आपको शाम दोनाइट, अब इदर ज्यान दें, बई बच्चा लंबा हो पाईएगा, जो आप मेरी अक्टिविटी देखेगा, जो आजनों को सीखेगा, ठीक है, पुरी रमस्कार्शन हाई टीक रिज होती है, कुछ रातल में बताने जा रहा हूं, जिससे हाई टीक की र कि सबीटीक है, बगद दूर निल्रमस्कार का प्राश करेंगी पहले, वांज में दोना हाथो को ब्लकर लेकर जाएगें, पहला आजनों करते वना आजने करते हैं, परणाग सान, दूसरा आतन बूद अंसलों कीक आजनर करके, फे दकषिना सुशंचा लंगातार, राइट लेगा अगे रहते हैं, प्रेट पीछे स्वाइट करके वगर देखें फे पर्वत आतार, शाइट लेगातार, फे उस्वाइट नागातार, शाइट अचानि ने ने चेट लेगाती हैं पिस्वांगे पुदागातन स्वांगातन जोर्णों चुटकर शौंगातन स्वांगातन डह बिलाइदशय आपयातन स्वांगातन स्वांगातन की स्वांट लगदे, लुग दाप्राजन, बार्मापना बाज़ए, चले, फिर बार उठाज़ेगे, one, two, three, four, five, seven, eight, 8, 9, 10, 11, 12, तो इस परकार हम फ्रैम स्टेप करते हैं, कौन सा भ्यास है ये बच्छो? शुरी मुस्कार करने से हमारी हाइट इंक्रीज होती है और पुरा सर्वानिव विकास होता है इसे हम 20-25 बार 50 तो बार तक कर सकते हैं इसने कहांची का लेवल भी बढ़ता है अब कुछ आसनों का अभ्यास जो कि आपकी हाइट के लिए इस पेसल है जिसमें सारा आजन करने से हाइट इंक्रीज होती है इस फर्स आजन हाइट के लिए विर्पाद अस्तातन इसे नाम प्रीज से पस्तित बार करते हैं इसे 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 बच्छी हो जाती है पिर अभ्यास करते हैं चक्रासन का अभ्यास खड़े ओकर भी कर सकते हैं और लेक्ट नवी में मैं बताओ आपाव को तेके नाम प्रीज कर आपना इस लग्रासन है ठीक है ये भड़े उपर होता है और ये उसकी प्रैक्सिस में बता रहा है उपको आथो को इस लगासे मोड़ लेक्टे नो उपलेकों देती हो और पिर कमद को उपर को उपने उपार लेक्टे जुगका पूँड़ को नचीर कमद कर अदाग जान्खी जया नो उपले कर लेक्टे उपलेकों 1,2, 3, 6, 7, 7, 7, 8, 8 खालोड़ नहींजे नहींजें एिटार देटी बाहता है कर दो विस प्राब कर दोला हो जना भांज कि लुड़ प्राब कर दोला है चक्राथन का सर्वांगार्थन और हलाथन ठीक है हलाथन अश्रमुतानासन कंटिन्यू किया उससे हमारी हाइड निक्रीज होती है और हमारे जो लंग्स है उससे आपका इमिन शिस्टम स्टोड होगा यह पुझे गार्जन होता है इससे हमारे लंग्स स्टोड है लंग्स स्टोड होते हैं और फिर धन और आज़न को पकड़कर प्राजन होगा प्राजन होते हैं लंग्स प्राजन प्राजन लंग्स तो यह अभ्यास तुमने बताएं, आपकी हाइटी को इक्रेश करने के लिए, आप बोद यह पैक्किस करेंगे, पाँच से छे आसनों की, तो इतने आपकी हाइट इक्रेश होगी और आप भी हमिता पच्चन ऐसे लंपे हो जाएगे. और एक और प्रेक्टिस करेंगे, इसने आपकी हाइट और अच्छी है, पांच से तक मिनट आप एडी पूट पर करके चलेंगे, तो उसने की हाइट इक्रीज होती है, और खाने के लिए बताऊं क्या खाएटी इसने आपकी हाइट इक्रीज होगी, पुरभ्य का किस्टा बा आपका मुखवा आपको बिल जाएगा, ठीक है, तो उससे भी हाइट इक्रीज होती है, और लोगी का जूप स्पीना जूप करेंगे, हाइट इक्रीज करने तो लोगी के जूप को पीने से हाइट इक्रीज होती है, ठीक है?